नेक्स्ट टॉपिक है कि सम ऑफ जीरोस और प्रोडक्ट ऑफ जीरोस से वापस पॉलिनॉमियल कैसे बना सकते हैं, वा-, वापस पॉलिनॉमियल कैसे बना सकते हैं। मगर उससे पहले हम ये देख लेते हैं कि जो हमने स्प्लिटिंग द मिडल टर्म से, अ, जीरो से निकाले उसकी कुछ एग्जांपल्स देख लेते हैं। और आपकी जो एक्सरसाइज है 2.2 एक्सरसाइज, उसमें जो फर्स्ट क्वेश्चन है उसमें सारे में आपको जीरोस ही निकालने हैं, ठीक है। तो उसमें से क्वेश्चंस लेते हैं, उनके जीरोस निकालते हैं, जिससे आपका सब-, जो मेथड है हमारा by splitting the middle term, जिससे क्वाड्रेटिक पॉलिनॉमियल से जीरो निकालते हैं, तो वो भी थोड़ा स्ट्रांग हो जाएगा डिफरेंट अप्रोच से, ठीक है। तो वो क्वेश्चंस देखते हैं वन बाय वन। देखो सबसे पहला क्वेश्चन है आपका, अ, exercise 2.2 से। इससे हम क्या करेंगे, क्वाड्रेटिक पॉलिनॉमियल दिए हैं, हम जीरोस निकालने की कोशिश करेंगे। क्वेश्चन पूछा भी यही है कि find the zeros of the following polynomial से। तो फर्स्ट क्वेश्चन है इसमें आपका, देखो इसमें फर्स्ट है x square minus two x minus eight. तो ये आपके पास एक पॉलिनॉमियल है जिसमें वेरिएबल आपके पास एक्स है। वेरिएबल क्या है इधर, एक्स। तो हम इसको लिख सकते हैं पी ऑफ एक्स इसके बराबर है x square minus two x minus eight. पहले क्वेश्चन का फर्स्ट पार्ट, इसमें हम देखते हैं कि इसके जीरोस हम कैसे निकालेंगे। आपको मैंने बताया था स्प्लिटिंग द मिडल टर्म से हम इसको निकालेंगे। तो सबसे पहले आपने क्या करनी है, for zeros, for zeros P of x किसके बराबर होगा, पॉलिनॉमियल विद वेरिएबल एक्स, वो किसके बराबर हो जाएगा आपका, जीरो के बराबर, क्योंकि वो एक्सप्रेशन को क्या कर देगा, जीरो कर देगा। अब इसको लिखो आप, पॉलिनॉमियल एक्स की जगह पे क्या आ जाएगा, x square minus two x minus eight is equal to zero. अब देखो ये फर्स्ट टर्म, ये मिडिल टर्म, ये कांस्टेंट टर्म, ये है ना। आपको क्या करना था मिडिल टर्म को स्प्लिट करने के लिए, स्प्लिट इस तरह से करना है कि अगर उनका प्रोडक्ट करेंगे स्प्लिट हुई टर्म्स का, वो इन दोनों के प्रोडक्ट के बराबर आए। पहले इनका दोनों का प्रोडक्ट देखो कितना हो गया, minus eight into one x square, है ना, इधर वन है ना, वन एक्स स्क्वायर, तो minus eight into x square कितना आ जाएगा, माइनस एट एक्स स्क्वायर, ये आ जाएगा। स्प्लिट, अ, मिडिल टर्म को इस तरह से स्प्लिट करना कि पहले इसके बराबर आए और प्लस माइनस करके दोबारा से यही चीज आ जाए। तो टू का गैप होना चाहिए उन दोनों टर्म्स में, तभी प्लस माइनस करके टू आएगा। तो टू के गैप में क्या आएगा, अगर मैं फोर इंटू टू करूं तो फोर इंटू टू कितना हो जाएगा, फोर मल्टीप्लाई बाई टू करूं तो फोर टू कितना हो गया, एट हो गया, और फोर में से टू निकालूंगा दोबारा से टू आ जाएगा। सिंपल सा, अब वो पता चल गया मिडिल टर्म को किस तरह से टप, इधर टू को कैसे स्प्लिट कर सकते हो आप, फोर और टू में लिख सकते हैं।
फोर और टू मल्टीप्लाई करके एट आ जाएगा और फोर में से टू निकाल देंगे तो क्या आ जाएगा दोबारा से टू आ जाएगा। ठीक है, अब आपको टू किसमें चाहिए, माइनस में चाहिए और प्रोडक्ट करके भी माइनस एट एक्स चाहिए, तो इसमें एक टर्म माइनस की होगी, एक टर्म इसमें माइनस की होगी। और आपको डिसाइड करना है कि इधर लगाना है माइनस बड़ी वाली टर्म के लिए लगाना है या छोटी वाली टर्म के लिए। तो आपको किसमें लगाना है, बड़ी वाली में। क्यों? क्योंकि आपको जब उनको दोनों को प्लस करोगे तो नेगेटिव टर्म आनी चाहिए। नेगेटिव टर्म कब आएगी, माइनस फोर प्लस टू होगा तो minus four plus two minus two आ जाएगा, और इसको मल्टीप्लाई करोगे minus four into two minus eight आ जाएगा, तो माइनस फोर एक्स और प्लस टू एक्स बन जाएगी। मिडिल टर्म को कैसे स्प्लिट करेंगे, minus four x plus two x, लिख दो उसको, x square minus four x plus two x minus eight is equal to zero. आगे अब देखो मैंने क्या बताया था, इस फर्स्ट टू टर्म्स में आपको कॉमन ले लेना है, जो भी इनमें कॉमन है। देखो जो कोफिशिएंट है उनमें कुछ भी कॉमन है, क्योंकि इधर वन है इधर फोर है, कॉमन कुछ भी नहीं है इनमें। एक्स और इसमें भी एक्स, एक्स कॉमन आ सकता है, एक्स को कॉमन ले लिया। पीछे क्या बचा, इस जगह पे एक्स बचेगा क्योंकि x into x x square आ गया। इधर क्या बचा, इधर का एक्स ले लिया हमने कॉमन, सिर्फ माइनस फोर बचेगा, ये ले लिया। फिर यही ब्रैकेट वाली जो चीज है यही एग्जैक्ट आपने यहाँ पे लिखनी है, क्या आ जाएगा, एक्स माइनस फोर आ गया। अब देखना है कि इसको किसके साथ मल्टीप्लाई करें कि नेक्स्ट टू टर्म्स आ जाएं। तो अगर x है इधर तो इसको प्लस टू एक्स बनाने के लिए आपको टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, और किसका, प्लस टू का। देखो plus two into x plus two x, और इसी प्लस टू के साथ इसको करोगे ऑटोमेटिकली माइनस एट आ जाएगा, आ गया ना, इज इक्वल टू जीरो। अब क्या करना है, ये दोनों इनमें कॉमन है, x के साथ x minus four plus two into x minus four, दोनों में ये चीज कॉमन है, इन कॉमन को ले लो बाहर निकालो, x माइनस फोर, पीछे क्या बच गया x प्लस टू, इसको ब्रैकेट में कर लो x प्लस टू, ठीक है, इक्वल टू जीरो। अब मैंने बोला था आपको ये टर्म जीरो के बराबर हो सकती है, ये टर्म जीरो के बराबर, दोनों को अलग अलग कर लो, ठीक है, इधर ले लेते हैं, either x minus four equal to zero और x plus two equal to zero, ये ले लिया मैंने दोनों को जीरो, ये जीरो के बराबर कर ली इक्वेट, ये जीरो के बराबर कर ली। पिछले वीडियो में बताया था ना मैंने ये कैसे करना है, क्यों करना है, ठीक है ना। अब इसको सॉल्व करो, देखो x minus four equal to zero, minus four को उस साइड लगे तो प्लस फोर आ जाएगा, x इक्वल टू फोर।
एक जीरो आ गया आपका। X की एक फोर वैल्यू है जो इसमें भरोगे तो इस टर्म को जीरो करेगी, डेफिनेटली जीरो करेगी, आप करके भी देख सकते हो। और ये x प्लस टू, इसको सॉल्व करोगे तो क्या आ जाएगा, x equal to minus two, क्योंकि प्लस टू उस तरफ जाएगा तो माइनस टू हो जाएगा, x माइनस टू, दो जीरोस आ गए आपके पास। ये, ये है आपके दो जीरोस, फोर और माइनस टू। इन दोनों वैल्यूज को आप वन बाई वन इसमें भरोगे तो ये जीरो आएगा। देखते रहो कैसे, पहले फोर को भरो, एक्स स्क्वायर में फोर भरेंगे कितना आ जाएगा, एक्स की जगह पे फोर, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, कितना आ गया sixteen, minus two into x, x कितना है four, four into two eight, minus का साइन है माइनस एट, माइनस एट आ गए, कितना आ गया zero, sixteen minus eight minus zero हो गया जीरो। अब माइनस टू भर के भी देखो, एक्स स्क्वायर में एक्स की जगह माइनस टू, माइनस टू का स्क्वायर कितना आ जाएगा प्लस का फोर, क्योंकि minus two into minus two होगा ना, तो प्लस फोर हो गया, ये हो जाएगा फोर, माइनस टू भर के देख रहे हैं अब। अब एक्स की जगह माइनस टू भरो, minus two into minus two कितना हो गया प्लस का फोर, और एट किसका है माइनस का, देखो हो गया दोबारा से जीरो, फोर और four eight minus eight zero. तो ये x की वैल्यू, दो वैल्यूज ऐसी हैं जो इस एक्सप्रेशन को जीरो कर रही हैं, x is equal to four और x is equal to minus two. ये आगे zeros of this polynomial. Okay, x की दो वैल्यूज जो इसको जीरो करती हैं, कौन कौन सी, x is equal to four और minus two, these are the zeros. अब आपको रिलेशनशिप बताना है, सम ऑफ जीरोस किसके बराबर होता है, minus b upon a, b इसका कोफिशिएंट, x का कोफिशिएंट होता है, a एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट होता है, और प्रोडक्ट ऑफ जीरोस किसके बराबर होता है, c upon a, c constant term होती है और a एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट होता है। ठीक है, तो देख लो इनको करके आप यही चीज आएगी। देखो कहां पे करें, उधर ही कर लेते हैं, आ जाओ। देखो sum of zeros, sum of zeros क्या होंगे, फोर प्लस टू, इधर टू किसका है, माइनस का है ना, सम ऑफ जीरोस, ये अल्फा हो गया, ये बीटा हो गया। ठीक है, अल्फा प्लस बीटा किसके बराबर हो गया, फोर प्लस माइनस का टू, ये कितना बराबर हो गया, फोर और टू कितना हो गया, फोर में से टू, टू। ठीक है, देखो sum of, sum of, uh, zeros किसके बराबर होता है, b upon a minus b upon a किसके बराबर होता है, is equal to minus b upon a. देखो देखो है ना ये बी कितना है माइनस टू, और माइनस बी करोगे तो minus into minus two upon A कितना है वन। देखो minus into minus plus two आ जाएगा, देखो आया ना इसके बराबर, ये वेरीफाई कर लिया आपने, सम ऑफ जीरोस है माइनस बी वन है। देखो माइनस जो है फार्मूले का है, बी की एक्चुअल वैल्यू क्या है इधर माइनस टू, ठीक है, ए की वैल्यू क्या है इधर वन, वो भी किसका प्लस का, अंडरस्टूड है ना। जब एक्स स्क्वायर के साथ कोई भी कोफिशिएंट नहीं लगा अंडरस्टूड है वन है, और कोई भी साइन नहीं लगा हुआ है अंडरस्टूड है प्लस का है, बस समझे, ये आ गया प्लस। अब प्रोडक्ट ऑफ रूट्स करोगे अल्फा इंटू बीटा, वो किसके बराबर होगा इसकी मल्टीप्लाई, तो कितना होगा फोर इंटू टू, ठीक है, four into two minus eight आ गया माइनस एट, और ये किसके बराबर होता है सी अपान ए, देखो सी अपान ए है, सी किसके बराबर है माइनस एट है ना, माइनस एट अपान ए, ए कितना है वन के बराबर आ गया, ठीक है, ये वेरीफाई भी कर लिया अपने रिलेशनशिप, ठीक है ना, है ना, sum of roots minus B upon A, product of roots C upon A, ये हो गया। सेकंड क्वेश्चन है इसमें, second part, sorry first question का second part, four S square minus four S plus one. देखो इसमें आपका वेरिएबल एस है, तो इसको क्या लिखेंगे, पी ऑफ एस है हमारे पास, four S square minus four S plus one, S है ये, ठीक है। अब देखो for zeros P of S क्या होगा, जीरो के बराबर, ये एक्सप्रेशन लिखो पी ऑफ एस की जगह पे four S square minus four S plus one equal to zero. Split करो मिडिल टर्म को, स्प्लिट करके क्या आना चाहिए, इनका प्रोडक्ट। देखो four into one four, four S square, split इस तरह से करना कि फोर एस स्क्वायर आएगा। देखो फोर एस, तो इसको किस तरह से स्प्लिट करें दोबारा से माइनस फोर आ जाए, टू और टू को करेंगे तो फोर आ सकता है, टू और टू मल्टीप्लाई में भी फोर आएगा और प्रोडक्ट में भी फोर, एडिशन में भी फोर आएगा। तो हम इसको, और हमें चाहिए किसका, प्लस का फोर एस चाहिए। तो अगर मैं माइनस टू और माइनस टू को प्रोडक्ट करूंगा, मल्टीप्लाई करूंगा, तो क्या आता है minus two into minus two plus का फोर आ जाएगा, और इसको ऐड करूंगा सिंपली तो माइनस का फोर आएगा। तो यही करते ना, स्प्लिट टर्म को इस तरह से तोड़ना कि ऐड करके दोबारा से वही टर्म आ जाए, प्रोडक्ट करके वो, तो ये माइनस टू माइनस टू में स्प्लिट हो जाएगी। क्या हो जाएगा, फोर एस का square minus two S minus two S plus one equal to zero. फिर क्या करना था, इन फर्स्ट टू टर्म्स में कॉमन देखना है, इसमें फोर एस स्क्वायर है, इसमें टू एस है, तो फोर का और टू का दोनों का टू टू कॉमन आ जाएगा, और एक एस यहाँ से कॉमन आ सकता है, एक एस यहाँ से कॉमन आ सकता है ना, एस दोनों में कॉमन है ना, और टू भी कॉमन है, टू और एस निकाल लेते हैं बाहर, टू और एस बाहर निकाल लिया, पीछे क्या बचा एस minus one. देखो दोबारा से इसको मल्टीप्लाई करेंगे, ये पहली दो टर्म्स आ जाएंगे, टू एस इंटू एस, ओ सॉरी टू एस आ जाएगा, two S into two S, तभी फोर एस का स्क्वायर आएगा, और minus one into two S कितना आ जाएगा, माइनस का टू एस। और ये एग्जैक्टली आपको यहाँ पे लिखना है टू एस माइनस वन, और इसको किसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे, ये आ जाए, तो इधर माइनस का टू एस था, इधर प्लस का टू एस है, तो माइनस वन से अगर इसको मैं मल्टीप्लाई कर लूँ तो माइनस टू एस आ जाएगा, और minus one into minus one कर लूँ तो प्लस वन आ जाएगा, ठीक है ना, और आपको प्लस वन ही चाहिए था, ठीक है, ठीक है। अब इन दोनों में ये चीज कॉमन है, ठीक है, इन दोनों में जो कॉमन है उसको निकाल लेते बाहर। कॉमन क्या है इसमें, two S minus one, two S minus one निकाल लिया, two S minus one common, पीछे क्या बचा, टू एस माइनस वन, तो टू एस माइनस वन दोनों सेम आ गया ये, ठीक है। तो इसमें देखो जीरोस के लिए two S minus one is equal to zero, वो भी जीरो के बराबर हो जाएगा, तो दोनों सेम ही है ये, तो एस की वैल्यू सेम ही आएगी, ठीक है। एस किसके बराबर हो जाएगा आपका, two S is equal to one, S आ जाएगा वन अपॉन टू, बात समझे। तो दूसरे के लिए भी एस कितना आ जाएगा, वन अपॉन टू, क्योंकि दोनों सेम है ना, एस वन बाई टू, ठीक है। इसके दोनों जीरो सेम आए, बात समझे, दो जीरोस आएंगे और दोनों क्या है, सेम है। फिर आपने क्या करना है, सम ऑफ जीरोस और product of zeros. Sum of zeros देख लो, मैं करके दिखा देता हूं आपको, अल्फा प्लस बीटा, तो सम कितना है, जीरोस क्या है, one by two, one by two, sum of zeros किसके बराबर हो जाएगा, one by two plus one by two किसके बराबर हो गया ये, one by four, one by four. अब इसको करो, no no, one by four कैसे हो गया, हाफ प्लस हाफ वन नहीं होता, ठीक है, डिनोमिनेटर सेम तो सेम लिखना होता है, और ऊपर न्यूमिनेटर को ऐड करता है, one plus one two, two into two one आ जाएगा ना, ऐसे भी कर सकते हो ना, हाफ प्लस हाफ वन हो जाता है, तो ये वन होगा, ठीक है, मल्टीप्लाई में वन बाई फोर होना था, ठीक है, वो देखेंगे। चलो तो सम ऑफ रूट्स वन आ रहा है, देखो इधर भी वन आएगा आपका। सम ऑफ रूट्स किसके बराबर होता है, minus B upon A. Sum of root किसके बराबर होता है, माइनस बी अपान ए, और इधर बी क्या है, माइनस फोर, माइनस फोर, मगर आपको लिखना क्या है, माइनस बी, तो minus into minus four, B की वैल्यू क्या है, माइनस फोर, फार्मूले का माइनस अपान ए, ए कितना है four, minus into minus four, four plus का फोर बन जाएगा, और फिर ये उठ जाएगा तो क्या बन जाएगा, वन के बराबर आ जाएगा। आया ना minus B upon A one के बराबर। वैसे product of roots, product of zero sorry, alpha into beta वो किसके बराबर आता है? सी अपॉन ए। सी कितना है यहाँ पे? वन, ए कितना है? फोर, तो आ जाएगा वन अपॉन फोर, प्लस का वन है ना, हाँ प्लस वन वन फोर। आप इसको प्रोडक्ट करके भी देखो इनको, आ जाएगा ना one by two into one by two किसके बराबर आ गया? वन अपॉन फोर है ना, two into two four, one into one, है समझ? तो ये भी हो गया, ये भी वेरीफाई कर लिया। अब इसमें एक देखते हैं हम जिसमें दो टर्म्स वाले दिए हैं, ये बाकी वाले आप निकालने की कोशिश करोगे। दो मिनट, अब थर्ड वाला देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन को हम स्प्लिट तक मिडिल टर्म स्प्लिट करवा देता हूं, आगे आप इसको खुद से भी कर सकते हो फिर, ठीक है, वही सेम प्रोसीजर करना, sum of roots product of roots सब खुद से कर सकते हो। नेक्स्ट टर्म देखो, six x square minus three minus seven x, इन्होंने इसको शफल कर दिया। ये मिडिल टर्म नहीं है, ये कांस्टेंट टर्म है, ये लास्ट पे आएगी, मिडिल टर्म ये थी, इसको रीअरेंज कर लो, six x square minus seven x minus three, इधर वेरिएबल क्या है? एक्स, तो पी ऑफ एक्स आ जाएगा। जीरो के लिए पी ऑफ एक्स जीरो के बराबर करनी है, जीरो कर लेंगे। अब देखो six into three minus eighteen कितना आएगा? माइनस एटीन एक्स स्क्वायर। इसको इस तरह से तोड़ना है कि माइनस एटीन एक्स स्क्वायर आए तो, और प्लस माइनस करके दोबारा से माइनस सेवन एक्स आ जाए। तो सेवन को किस तरह से कर लेते हैं हम, फाइव और टू सेवन हो सकते हैं, मगर फाइव और टू को मल्टीप्लाई करेंगे तो टेन ही आएगा। स्प्लिट करेंगे फाइव और टू में करेंगे तो फाइव और टू सेवन आ सकता है, मगर मल्टीप्लाई करेंगे तो टेन आएगा। वैसे फोर और थ्री कर सकते हैं, फोर और थ्री को प्लस करके दोबारा से सेवन ला सकते हैं हम, मगर मल्टीप्लाई करके ट्वेल्व आएगा। तो नेक्स्ट वाले में चलो, अगर नाइन और टू करें हम, नाइन में से टू निकाल देंगे तो सेवन आ जाएगा, और नाइन और टू को मल्टीप्लाई करेंगे तो एटीन आ जाएगा। तो ये स्प्लिट हो जाएगी नाइन और टू में, ये किसमें हो जाएगी? नाइन और टू में। अब आपको देखना कि माइनस एटीन एक्स स्क्वायर चाहिए और प्लस माइनस करके भी आपको लास्ट में नेगेटिव टर्म चाहिए, तो बड़ी वाली टर्म क्या रखोगे आप? Negative, minus nine plus two, nine x, two x में स्प्लिट हो जाएगी, ठीक है। Six x square minus nine x plus two minus three equal to zero. आप इसको कॉमन लेके आप कर सकते हो। इसमें कॉमन क्या आएगा? दो में, पहले दो में क्या कॉमन आएगा? Six x square nine x, तो इसमें क्या कॉमन है? थ्री कॉमन है, थ्री एक्स कॉमन है, एक्स एक्स दोनों में कॉमन, थ्री एक्स कॉमन ले लोगे, पीछे क्या बचेगा? इधर टू एक्स बच जाएगा, थ्री टू ज़ा six, six x square minus three three nine, ठीक है। तो यही चीज आप इधर लिखोगे टू एक्स माइनस थ्री, इसको किसके साथ मल्टीप्लाई करें, यही चीज आए, तो ये देखो एग्जैक्टली इसी के बराबर है, तो इसको प्लस वन से मल्टीप्लाई कर लो, फिर दोनों को इकट्ठा ले लो, इकट्ठा ले लो, फिर थ्री एक्स प्लस वन को इकट्ठा कर दो, बस उसी तरह से इसको प्रोसीड करना है अपने आगे, ठीक है। अब इसके बाद नेक्स्ट वाला देखते हैं हम, ये है आपको four u square minus eight u. देखो क्या है, fourth four u square plus eight u. देखो इसमें आपको थर्ड टर्म नहीं दी हुई है, इसमें आप सीधे से इधर से ही कॉमन निकाल सकते हो, टू टर्म्स है ना, टू टर्म्स है, इजीली कॉमन निकाल लोगे आप, तो क्या कॉमन निकल जाएगा इसमें। अच्छा इसमें पी ऑफ यू बनेगा is equal to four u square plus eight u. अब देखो इसमें टू टर्म्स हैं, जीरो के लिए इसको बराबर जीरो के करना है। अब इसको लिखो, देखो इन दोनों में कॉमन क्या चीज है, इसको स्प्लिट करने की कोई जरूरत नहीं है क्योंकि आगे आपको जीरो आ जाएगा, कांस्टेंट टर्म आपकी जीरो है ना, फोर इंटू जीरो जीरो करना पड़ेगा, तो इसको इस तरह से तोड़ना कि वो प्लस माइनस करके दोबारा से ये आए और मल्टीप्लाई करके जीरो आए, ठीक है। तो एट इंटू जीरो आएगा, फिर वो एट प्लस जीरो एट आ जाएगा, एट इंटू जीरो जीरो हो जाएगा, ठीक है। मगर आप इसको सिंपली भी कर सकते हो, इसमें दोनों में कॉमन दे के, कॉमन क्या है इसमें, फोर कॉमन है और यू भी कॉमन है, पीछे क्या बचा यू प्लस टू, ये बना ना four u into u plus two, दोबारा से टू टर्म्स बन गई आपकी four u into u plus two, इसको जीरो के बराबर कर लो, इसको जीरो के बराबर कर लो, राइट ये है ना, either this is equal to zero और this is equal to zero, तो four u is equal to zero और u plus two is equal to zero, या तो फोर यू जीरो के बराबर होगा या यू प्लस टू जीरो के बराबर होगा, तो यू किसके बराबर आ गया जीरो पॉइंट फोर जीरो, और u plus two is equal to zero के बराबर आ गया, तो यू कितना आ गया इधर आपका माइनस टू, दो टर्म्स आ गए आपके पास दोबारा से, समझ लगी इसकी आपको, ठीक है। तो u की दो वैल्यू, एक जीरो एक माइनस टू, इस एक्सप्रेशन को जीरो करेगी। देखो u जीरो भर के देखो जीरो जीरो हो जाएगा, जीरो जीरो हो जाएगा, है ना। एट को यू जीरो के साथ मल्टीप्लाई कर जीरो, ये भी जीरो का square zero, four into zero zero, तो जीरो इसको जीरो कर रहा है, और माइनस टू भी इसको जीरो करेगा। देखो फोर इंटू माइनस टू का स्क्वायर, माइनस टू का स्क्वायर फोर आएगा, फोर इंटू फोर सिक्सटीन, और एट यू माइनस टू को, तो eight into minus two minus sixteen, तो आपका सिक्सटीन माइनस सिक्सटीन तब भी जीरो आ जाएगा। तो ये दो जीरोस हैं इसके, ठीक है, प्रोडक्ट ऑफ जीरोस और प्रोडक्ट ऑफ जीरोस और दूसरा क्या, सम ऑफ जीरोस भी निकाल सकते हो आप इसमें। देखो प्रोडक्ट क्या आएगा, टू इंटू जीरो, और सम क्या आएगा, अल्फा प्लस बीटा कितना आएगा, minus two plus zero minus two. देखो ये इसके बराबर आएगा b upon a, b upon minus b upon a होता ना, तो माइनस बी कितना है, एट है ना हमारे पास बी, और माइनस लग जाएगा तो माइनस एट अपान ए कितना है, फोर, फोर टू द एट, माइनस टू आ गया। प्रोडक्ट करोगे अल्फा इंटू बीटा, दो जीरोस का प्रोडक्ट करो, माइनस टू इंटू जीरो जीरो। अब देखो कांस्टेंट टर्म क्या है इधर, सी अपॉन ए के बराबर होती है ना, कांस्टेंट टर्म क्या है इधर, जीरो, कुछ नहीं है, जीरो, तो जीरो अपॉन फोर जीरो। ओके, आ गया ये इजी है, ठीक है। अब एक नेक्स्ट वाला पार्ट देख लेते हैं इसका। ऐसा ही है कि दो टर्म्स वाला, मगर उसे मिडिल टर्म नहीं दी है, उसने कांस्टेंट टर्म दी है आपको। देखो क्या, टी स्क्वायर माइनस फिफ्टीन, ठीक है, कौन सा को fifth, T square minus fifteen. देखो इसमें भी आपको P of T polynomial in terms of T variable is equal to T square minus fifteen is equal to zero, zero इसके लिए बराबर है, जीरो के बराबर कर लेना आपने इसको। अब देखो इसको आप कैसे सॉल्व करोगे, देखो इसको आप सिंपली सॉल्व कर सकते हो, T square is equal to fifteen के बराबर आ जाएगा, फिफ्टीन को उधर ले जाएगा प्लस फिफ्टीन आ जाएगा, तो टी किसके बराबर आ जाएगा, under root fifteen, under root fifteen. या आप इसको सिंपली देखो अंडर रूट जब इधर आता है इसको प्लस माइनस लगाते हैं, t is equal to plus minus under root fifteen, तो टी की वैल्यू दो आएंगी आपके पास, प्लस फिफ्टीन अंडर रूट फिफ्टीन और माइनस अंडर रूट फिफ्टीन। ये एक्चुअली क्यों इसके बराबर आते हैं, इधर प्लस माइनस क्यों लगाते हैं, हम इसको देख लेते हैं। देखो T square is equal to fifteen, ये किसका स्क्वायर होगा कि टी की वैल्यू अब हमारे पास आ जाएगी, और इसको भी मैं किसी का स्क्वायर कर दूंगा तो स्क्वायर का स्क्वायर कैंसिल, टी की वैल्यू आपके पास आ जाएगी, ठीक है। अब देखो टी स्क्वायर, इसको मैं ये लिख सकता हूं माइनस अंडर रूट फिफ्टीन का स्क्वायर, इस फिफ्टीन की जगह पे ये लिख सकता हूं माइनस अंडर रूट फिफ्टीन का स्क्वायर, स्क्वायर माइनस का स्क्वायर होगा तो क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, और स्क्वायर रूट कैंसिल हो जाएगा टू के साथ भी, तो क्या आ जाएगा, फिफ्टीन आ जाएगा दोबारा से। और अगर प्लस फिफ्टीन का होल स्क्वायर लिखूंगा तभी कोई फर्क नहीं पड़ेगा, तभी टी स्क्वायर के बराबर आ जाएगा, ठीक है ना। तो T square is equal to fifteen को मैं दो तरीके से लिख सकता हूं, T square is equal to plus under root fifteen का होल स्क्वायर या फिर T square is equal to plus under root fifteen का होल स्क्वायर, ऐसे भी लिख सकता हूँ। अब ये स्क्वायर से स्क्वायर कैंसिल, तो इसमें क्या आ जाएगा t minus under root fifteen, और इसमें क्या आ जाएगा आपका t plus under root fifteen, ठीक है। इसलिए जब इस स्क्वायर को हम उस तरफ लेते हैं, अंडर रूट लगाते हैं, तो प्लस माइनस लगा लेते हैं हम, plus minus under root fifteen, दोनों का सेम ही मतलब, लगी समझ? ऐसे भी कर सकते हो, ऐसे करके बता सकते हो, ठीक है। तो इसमें भी टी की आपकी दो वैल्यू आ गई, plus under root fifteen minus under root fifteen, इन दोनों को टी की वैल्यू में भरोगे तो आपको क्या आ जाएगा, जीरो हो जाएगी एक्सप्रेशन। देखो भर के देखो, टी की जगह पे एक भर के minus under root fifteen, minus under root fifteen भरोगे, जब उसका स्क्वायर करोगे माइनस अंडर रूट फिफ्टीन का स्क्वायर करोगे, स्क्वायर के साथ ये कैंसिल, माइनस भी प्लस हो जाएगी, माइनस इंटू माइनस प्लस हो जाती है ना, ठीक है। तो फिफ्टीन ये पता है ना आपको, ये माइनस, क्योंकि स्क्वायर का मतलब क्या होगा, minus fifteen into minus fifteen, और अंडर रूट लगाया तो minus under root fifteen into minus under root fifteen, तो माइनस इंटू माइनस प्लस हो जाएगा और अंडर रूट का क्या हो जाएगा, स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, ठीक है ना। तो ये आ गया आपके पास फिफ्टीन दोबारा से, प्लस का फिफ्टीन माइनस का फिफ्टीन जीरो हो जाएगा, है ना। टी की जगह पे माइनस अंडर रूट फिफ्टीन भरो, प्लस फिफ्टीन भरोगे तब भी फिफ्टीन आएगा, माइनस फिफ्टीन जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो ये b upon a c upon a के द्वारा आ जाएगा बराबर, इसको भी कर सकते हैं क्योंकि यहाँ पे बी आपको कोई नहीं है, बी जीरो है, मिडिल टर्म जीरो है, तो बी को जीरो लेना है, ठीक है। और c upon a minus fifteen upon a आ जाएगा, वन आ जाएगा, ठीक है। ये भी कर सकते हो। और अगला वाला है three x square minus x minus four, ये भी कर सकते हो। इसको मैं स्प्लिट करके बता देता हूँ आपको, बाकी आप इसको खुद से कर सकते हो। देखो three x square minus x minus four, इसको इस तरह से स्प्लिट करना है कि ट्वेल्व आए, क्योंकि फोर थ्री कितना आता है ट्वेल्व, माइनस ट्वेल्व एक्स का स्क्वायर आ रहा है, है ना। इसको इस तरह से करना है स्प्लिट कि ट्वेल्व आए और प्लस माइनस करके दोबारा से माइनस एक्स आ जाए। तो इसको कैसे कर सकते हैं, देखो फोर इंटू थ्री कितना होता है ट्वेल्व, और फोर और थ्री का नेगेटिव पर गैप करेंगे तो वन आएगा, तो इसको कर सकते हैं हम। और आपको माइनस का ट्वेल्व चाहिए, तो इधर मगर माइनस है एक्स चाहिए, लास्ट में माइनस का वन बचना चाहिए, तो बड़ी टर्म आपको माइनस की लेनी पड़ेगी, माइनस फोर एक्स प्लस का थ्री एक्स, देखो आता ना यही, और मल्टीप्लाई करके ये आ जाएगा। इसको क्या कर दोगे, three x square plus minus four x minus four, ये होगी स्प्लिट करके। इसका कॉमन लेना आगे सेम तरीके से निकाल लेना, ठीक है। ये है एनसीईआरटीज के आपको एक्सरसाइज के, इसके पीछे एग्जांपल्स भी हैं, आप उनको भी देख सकते हो, और भी मिडिल टर्म स्प्लिट करके आप और प्रैक्टिस भी कर सकते हो, वो मैं आपको दे दूंगा क्वेश्चन, ठीक है, करने के। इसके बाद हम करेंगे, देखो अब ये हमने जीरो से निकालना सीख लिया क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल के। अब हमें जीरोस मतलब सम ऑफ़ जीरोस और प्रोडक्ट ऑफ़ जीरोस दिए हुए हैं, अब उससे हमने बैक एक पॉलिनोमियल बना के दिखानी है उन्होंने। मतलब उन्होंने अल्फ़ा प्लस बीटा और अल्फ़ा इंटू बीटा हमें दिया हुआ है, हमने बैक जाके उसे पॉलिनोमियल बना के दिखाना है उनको, ठीक है। तो आगे नेक्स्ट वीडियो में हम ये चीज करेंगे, ठीक है।